चलान वे चलान के द्वारा Entry Adjustment में करेक्शन करने के लिए Adjustment Entry के बटन पक लिख करें। चलान में करेक्शन करने के लिए Required चलान को Select कर Modify बटन पक लिख करें। अगर चलान NSDL पर Book या Match हो गया है तो चलान Date, चलान Number, PSR Code और Amount में कोई परिवर्टन नहीं किया जा सकता है। आप केवल Total चलान Amount को Bifurcate कर सकते हैं। NSDL Utility के अनुसार चलान को Delete नहीं किया जा सकता। आप चलान में Adjusted Entry को Unadjust कर सकते हैं। सभी Entry को Unadjust होने पर चलान Delete ही माना जाता है। आप इस चलान को अन्य किसी भी क्वाटर में यूज़ कर सकते हैं। Correction वे Added चलान अलग-अलग रंगों में दिखाई देंगे। रंगों के माइने स्क्रीन पर दिखाए गए हैं। अगर गलती से चलान Modify हो गया है, तो Recall Old Value की बटन पर क्लिक कर वापस पुरानी इस्थिती में लाया जा सकता है। आप Adjust TDS Entry के Option से भी Entries को Adjust where Unadjust कर सकते हैं। इसके लिए चलान को सलेक कर Adjust TDS Entry के Option पर क्लिक करें। Entry को Adjust करने के लिए Checkbox पर टिक करें। वे Unadjust करने के लिए Checkbox से टिक हटाएं। आप इस स्क्रीन पर दिये गए Add New Entry Option से नई Entry भी Add कर सकते हैं। धन्यवाद।